अनुभवी राजनाएक विक्रम के दोराईस्वामी को मंगलवार को युनाइडिट किंग्डम में भारत का नया उच्छायुक्त नियुक्त किया गया है। दोनों देशों के बीच बढ़ते राजनेतिक संबंदु को देखते हुए इसे एक महत्वपूर्ण नियुक्ती माना जा रहा है। विदेश मंत्रारे ने इसकी जानकारी देती हुए काहा है कि जल्दी विक्रम दोराईस्वामी ब्रिटेड में भारत के उच्छायुक्त के तौर पर कार्यभार संभालेंगे। आपको बता दें कि विक्रम के दोराईस्वामी 1992 के भारते विदेश देवा के अधिकारी हैं और वर्तमान में बांगलादेश में भारती उच्छायुक्त के रूप में कार्यरत हैं। इससे पहले उन्होंने एक साल तक पत्रकारिता की थी। उन्होंने दिल्ली युनिवर्सिटी से इतिहास में मास्टर डिग्री हासल की थी। 1992 से 1993 तक दिल्ली में अपना सेवा कालिन प्रशिक्षन पूरा करने के बाद दुराय स्वामी को माई 1994 में होंग कॉंग में भारती दूतावास में तीसरा सचिव भी नियुक्त किया गया था। उन्होंने हॉंग कॉंग के चीनी विश्व विद्याले के न्यू एशिया यल इन एशिया भाषा स्कूल में चीनी भाषा में डिप्लोमा के डिग्री प्राप्त की है। बिक्रम के दुराय स्वामी भारत के प्रधानमंतरी के नीजी सचिव भी रह चुके हैं। साल 1996 में उन्हें बीजिंग में भारती दूतावास में न्यूक्त किया गया था। लगभक चार सालों तक चीन में सेवा देने के बाद 2000 में भारत लोटने पर दुराय स्वामी को प्रोटोकॉल अधिकारी का उप्रमुक न्यूक्त किया गया। दो साल बाद उन्हें प्रधानमंत्री कार्याले में परदोन नत किया गया। बाद में उन्होंने प्रधानमंत्री के नीजी सचिव के रूप में कारे किया। साल 2006 की बात करी। तो 2006 में दोराईस्वामी ने नियू यॉर्क में भारत के स्थाई मिशन में राज़नीतिक परामर्ष दाता के रूप में काम किया था। इसके बाद साल 2019 में उन्होंने दक्षिन अफ्रिका के जुहान बर्ग में भारत के महावाड़ी जदूत के रूप में कारभार संभाला। यहीं नहीं विक्रम दुराईस्वामी जुलाई 2011 में दक्षिन एशिया क्षेत्री सहयोग संग सार्ग प्रभाग का नेत्रित्व करने के बाद वो मार्च 2012 में नई दिल्ली में हायोजीत चौथे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के समयनवैग भी रह चुके हैं। उसके बाद साल 2012 से 2014 तक दुराईस्वामी विदेश मंत्राले के अमेरिकी डिवीजन में संयक्त सचिव थे। इसके बाद उन्होंने उजबेकिस्तान और कोरिया में भारत के राजदूत बने। साल 2018 में विक्रम दुराईस्वामी ने बांगलादेश और म्यामार विभाग के प्रमुख के रूप में कारे किया। 2019 में उन्हें अंतरराश्ट्रिय संगठनों और शिखर सम्मेलनों के लिए अतरिक्त सचिव नामित किया गया था। दुराईस्वामी अक्टूबर 2020 से बांगलादेश में भारती उच्चायुक्त के रूप में सेवा दे रहे हैं।